हलो दोस्तो यह देखी आज हम लेख देशी चिकेन करी बनाने वाले हैं सबसे पहले हमने पियाज ले लिया लसून ले लिया लाल मिर्चा अधरग जीरा गोल की धन्या और तेजपत्त दोस्तो यह देखिए आपको सामने से चेक आउट करते हैं यह देखिए यह हमने सारा ivid वी रेडी है जो हम ने इसे डालना है हमने कढाई ओल्रेडि गरम कर दिया था यह उपर से सर्सों सेल हमने पर-षो 사ज कर दिया हूं हम ने टेजपर्ट अकडाई में परेड हो गया है नैसे परاج हमने प्याज दिया क्लोटे ऑज़ने प्यद्ट कर दिया है इस वीडियो में दोस्तो हम लोग डायरेक्ट बनाएंगे चिकेन को जैसे कि पिछला वीडियो में हमने पहले चिकेन को तेल में भूंजा था इसके बाद हमने मसाला एड़ करके अच्छे से भूंज के आपको डायरेक्ट की चिकेन को देखे एड़ करके अच्छी तरीके से आप चलिए वीडियो पे बने रही है हम को वीडियो में आगे दिखाते हैं अपको पीयाज को तब तक खुणे लेना जब तक preねजरी आप सॉटि प्ला ना हो तब तक आपको अच्छी तरीके आप का आप झेले नहीं parliament यह देखिए दूस्तो हमारा मसाला आ गया है यह हमने मसाला एड़ कर दिया अच्छी तरीके से फिर हमने कर्चू से अच्छी तरीके से इसे मिला लिया फिर प्रस हमने स्लेम हाई कर दिया गेज का गो कर देखिए दूसतो हम उपर से हर्दू एड़ इड़िया इसमें हमने अच्छी तरीके से दो च्री एड़िया जोनज लिया करते हमने हमारा घरे मसाला आ बैवातकर माने आज़ कि आपके हमारा घरम मसाला आ गया यह देखिए दोस्तो अभी हमारा कस्मीर गुंडा आ गया आपको क्वांटिटी के ही साब से इस्तिमाल करना आपको ज्यादा लाल चाहिए तो आप ज्यादा डाल सकते हैं हमने याञदे नमट कर लिया . मसाला ने तेल ठोडना स्टार्ट कर दिया सब्सक्राइब 1-2 став मोज़ा था अच्छी तरह के से तेल अधित क्या रिखा दिया उपर से टामाटर एड़ कर दिया टामाटर को बारिक कट के पहले से ही रेडि कर के रहा था फिर हमने अच्छे तरीके से मिला दिया अभी हम लोग टमाटर को गलने देंगे अच्छी तरीके से बीच बीच में चलाएंगे यह देखिए टमाटर हमारा हलका सौफ हो गया है मारा मसाला अच्छी तरीके से घुन लिया है यह देखिए अब वीडियो पर देख रहे होंगे यह देखिए हमने अच्छी तरीके से मसालों को घुन लिया है तामाटर भी अच्छी तरीके से गल चुका है यह देखिए यह देखिए हमने फिर देसी चिकन एड कर लिया इसमे आज हम लोग का बनेगा देशी चिकन करी ये देखिए हमने सब चीच काट के रखा था ये देखिए हमने घर में ही काटने का काम किया था दोस्तों ये देखिए हमने अच्छी तरीके से फिर मिला दिया आज हमने अच्छी तरी से पकने के लिए उपास हमने धकन एड कर दिया है चिकन हमारा जल्दी बने इसलिए हमने धकन लगा के बना रहे हैं आप चाहे तो बिना धकन के भी डारेक्ट बना सकते हैं जैसे आप बनाते हैं आप वीडियो में लग्रेत तो फूरा टील चोड़ रहा है ृष फिर अची तर पीज़़्ा टीन भीने शेखो तेल चोड़ा रहा था अभी लेखिए हमने इत Liberty और में शेसे धक्तन कर देयागा ये देखिए हमने इसे थोड़ा देरी छोड़ दिया है ये इसके बाद हम फिर से धकन लगा के ही पकाएंगे ये देखिए फिर से हमने इसे चला दिया प्रेटेस लेखर दिए नहीं वशार दो नगा दिया कि निए भी पकने के लिए कुछ देरी छोड़ी है हमने इसे धखन लगाके पकने के लिए रखा था यह हमारा चिकन फिर से तेल छोड़ दिया है फिल रहे हमने तैचे दरीके से इसे मिला दिया है यह देखिए दोस्तों पूरा लेडी हो गया है अभी हम चिकन को आप दिखा रहे हैं यह देखिए सामने से आपको चेक करवा रहे हैं यह देखिए हमारा चिकन करी है अब यह देखिए हमने पानी डाल दिया है चिकन करीग ने अब जादा गिरेवी करना चाहिए तो आप जाला पानी एड की जएगा हमारा देशी चिकन करीग अब बन के कुछ देर में रेडी हो जाए यह देखिए अभी इसे हम थोड़ा से पकने के लिए हम ढखा देंगे इस अब बच्छी टाइम एड कर दीजे यह देखिए फिर हमने पकने के लिए इसे डखकन लगा के छोड़ देना है यह देखिए हमने डखकन लगा दिया और हमने छोड़ दिया कुछ देर यह हमारा देशी चिकन करीग बन के रेडी हो गया है बहुत ही अच्छा दिखने में सुन्दर आ रहा है यह देखिए हमारा हमने जो धनिया पत्त काटके रखा था उपर से हमने गार्निस कर दिया इसको यह देखिए यह देखिए हमने उपर से हमने गार्निस कर दिया यह हमारा देशी चिकन करी बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है यह देखिए फाइनली हमारा चिकेन केरी बिल्कुल रेडी हो गया है हमारा चिकेन केरी का फाइनल लुक यह देखिए यह देखिए हमारा चिकेन के फाइनल लुक आपको दिखा रहे हैं तो पर देख सकते हैं आपको वीडियो अच्छा रहता लाइक करें चैनल पर नहीं हो तो जरू से जरू सब्सक्राइब करें थैंक यू